अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। और जैसे कि आपको पता है कि I C S part two हम पढ़ रहे हैं कंप्यूटर साइंस, और उसका चैप्टर नंबर हमारा नाइन चल रहा है। उसमें हमने अभी जो इससे पहले वाली वीडियो इसमें देखा नाइन पॉइंट फाइव टॉपिक जो था, जो कि था कि हम किस तरह इंक्रीमेंट कर सकते हैं किसी वैल्यू के अंदर या किस तरह डिक्रीमेंट कर सकते हैं किसी वैल्यू के अंदर। उसी तरह उसी का एक पार्ट है nine point five point five जो टॉपिक है उसका पार्ट है जी कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर। बेसिकली क्या होते हैं कि हम इस ऑपरेटर को किस तरह यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि हमने पहले देखा कि हम दो वेरिएबल थे, एक वेरिएबल था हमारे पास, उसको हम इंक्रीज़ कर सकते हैं या डिक्रीज़ कर सकते हैं। किस तरह कर सकते हैं, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि अगर हम करेंगे जी ए प्लस प्लस और हमारे पास ए की वैल्यू है सपोज़ फाइव, तो जैसे ही ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, A plus plus means A की वैल्यू हो जाएगी सिक्स। और इसी तरह हमारे पास अगर हम इसको ऐसे यूज़ करें प्लस प्लस ए, इसका मतलब भी सेम ही है। अगर ए की वैल्यू फाइव थी तो प्लस प्लस हो जाएगा और आंसर आ जाएगा सिक्स। तो ये हमारी एक वैल्यू को ऐड कर रहा था, ठीक है, एक वैल्यू को हम ऐड कर रहे थे। इसी तरह अगर हम माइनस करना चाहें वो भी हम कर रहे थे, लेकिन इसी तरह जब हम मल्टीप्लाई करना चाहेंगे या डिवाइड करना चाहेंगे तो वो हम किसके थ्रू करेंगे, कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर के थ्रू। वो किस तरह करेंगे अभी हम देखते हैं, तो मैं आपको करके बताता हूँ एक एक चीज़। तो अगर हमने एक वैल्यू प्लस करनी हो तो हम ऐसे करते हैं, जैसे ए की वैल्यू हमने टू ली थी, ए प्लस प्लस किया तो एक वैल्यू ऐड की, सिर्फ एक वैल्यू। लेकिन अगर हमने ज़्यादा करनी हो तो हमें इस तरह लिखना पड़ता था कि A is equal to A plus eight, eight लिखना है तो अब इस तरह लिखना पड़ता है। तो अगर आपके पास जो इक्वल टू है इसके लेफ्ट पे इसके राइट पे सेम वेरिएबल्स हैं तो फिर आप उसको किस तरह लिख सकते हैं, आप इसको इस तरह लिख सकते हैं कि ए, उसका साइन कौन सा है, प्लस इक्वल टू और आगे ये जो वैल्यू लिखी है ये, ठीक है। अगर आप इस तरह लिखते हैं और ये चीज़ इसके बिल्कुल बराबर है, जी हाँ, अगर आप इस तरह लिखते हैं कि a is equal to A plus eight, तो इसको आप शॉर्ट वे में इस तरह भी लिख सकते हैं। और इसी चीज़ को हम बोलते हैं कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर, कि आपके पास इक्वल टू के लेफ्ट साइड पे भी वही वेरिएबल है, राइट साइड पे भी वही वेरिएबल है, हम दो दफ़ा उसको क्यों लिखें, हम उसको एक दफ़ा लिखेंगे, साथ हम लिख देंगे plus is equal to eight. तो ये क्या करेगा कि जो ए की वैल्यू है, जैसे ए की वैल्यू हमारे पास है टू, टू को ऐड करेगा एट के अंदर और आंसर आएगा टेन, उसको स्टोर कर देगा ए के अंदर। ये आंसर आएगा हमारा। आंसर क्या आएगा जी, इसको जब सोल्व करेगा आंसर आ जाएगा टेन, ठीक है। तो आ, हमें इस तरह लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम इस तरह भी लिख सकते हैं। लेकिन अगर हम इस तरह भी लिखते हैं तो गलत नहीं है, लेकिन ये एक शॉर्ट वे है कि आप किस तरह सोल्व कर सकते हो उसको, ठीक है। जिस तरह हमने बात की प्लस की, और एग्जाम्पल एक और कर लेते हैं ताकि थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाए। तो सपोज़ बी की वैल्यू है हमारे पास फाइव, तो मैं लिख रहा हूँ जी A is equal to A plus B, लेकिन जब मैं कंपाउंड असाइनमेंट स्टेटमेंट के थ्रू लिखूंगा फिर कैसे लिखेंगे, A plus is equal to B, क्योंकि मुझे पता है कि is equal to के लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे सेम वेरिएबल हैं, तो मैं इसको इस तरह भी लिख सकता हूँ। इसको सोल्व करते हैं, इसका आंसर आएगा ए का मतलब टू, बी का मतलब फाइव, इसको जब ऐड करेंगे तो two plus five seven, seven किस में जाकर स्टोर होगा, ए के अंदर, क्योंकि हमें पता है जो भी वैल्यू है वो किस में जाकर स्टोर होती है, जो उसके राइट साइड पे वेरिएबल पड़ा होता है। तो ए में आ गया सेवन। इसको सॉल्व करते हैं, ये भी सेम ही है, हमारे पास टू है प्लस फाइव, इसको जब ऐड करेंगे तो ए के अंदर क्या आ जाएगा, सेवन आंसर आ जाएगा। ठीक हो गया, ये चीज़ है। चलें अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि क्या ये बराबर है, जैसे मैं कहता हूँ जी A is equal to A plus B, क्या ये वाली जो मैंने एक पूरी स्टेटमेंट लिखी है, क्या ये और ये दोनों बराबर हैं? तो कुछ बच्चे कहेंगे ये बराबर हैं, लेकिन ये बराबर नहीं है। हमें पता है कि सी एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। ए जो स्मॉल में लिखा है, जो ए कैपिटल में लिखा है, दो दो डिफरेंट वेरिएबल्स हैं, सेम वेरिएबल नहीं है। तो इसका मतलब जो is equal to के लेफ्ट पे लिखा है वो डिफरेंट वेरिएबल है, जो is equal to के राइट पे लिखा है वो डिफरेंट वेरिएबल है। जब इस तरह की सिचुएशन हो तो तब हम इस तरह उसको नहीं लिख सकते। इसकी कंडीशन ही क्या थी इस तरह लिखने की कि जब is equal to के लेफ्ट और is equal to के राइट पे सेम वेरिएबल हुआ उसको हम इस तरह लिख सकते हैं, अदरवाइज हम इस तरह नहीं लिख सकते। तो ये भी एम सी क्यू आता है इस तरह का कि ये किसके बराबर है। सपोज मैं आपको लिख के दिखाता हूँ, जैसे मैं लिखता हूँ स्टेटमेंट कि A is equal to A plus B, ये किसके बराबर है, जैसे ए ऑप्शन होगा ये, ठीक है, इसी तरह बी ऑप्शन होगा ये, इसी तरह सी ऑप्शन होगा इस तरह A is equal to A plus B, या इसी तरह डी ऑप्शन होगा हमारे पास A is equal to A plus B, ठीक है। तो अब कौन सा सही होगा कि A is equal to A, नहीं ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। इसी तरह हम इसको, या इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर दूँ, बल्कि ठीक है, तो कोई सेम तो नहीं ऑप्शन, नहीं सेम तो नहीं है। तो अगर आप इसको देखें तो A is equal to A plus B, ये तो नहीं है, ठीक है, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो बिल्कुल डिफरेंट है। तो A is equal to A plus B ये हो सकता है क्योंकि इक्वल टू के लेफ्ट पे भी राइट पे भी सेम है, तो हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है, ये ऑप्शन हो सकता है। लेकिन अभी पहले हम आगे देखेंगे, इसको करेक्ट नहीं करेंगे। तो A is equal to A plus B, इसमें बी देखें कैपिटल है, इसमें स्मॉल है, तो ये भी नहीं हो सकता। इसमें देखें जी ए कैपिटल ए है, कैपिटल बी है, ये तो बिल्कुल ही डिफरेंट है। तो हमारा जो ऑप्शन ये वाला है बीटा वाला वो करेक्ट है, ठीक है। तो आपने इसको ध्यान से सोल्व करना है। ये तो हो गया प्लस के लिए। इसी तरह हम माइनस बी कर सकते हैं।
जैसे एक वैल्यू है ए की सेवन, बी की है हमारे पास सिक्स, ठीक है। तो हम अगर लिखते हैं A is equal to A plus two, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि is equal to के लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे दोनों सेम वेरिएबल हैं, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। जब मैं माइनस का कर रहा था, अब इसको माइनस कर देते हैं, A minus is equal to two, ठीक है, क्योंकि प्लस वाली तो एग्जांपल हमने कर ली है, अब हम माइनस के साथ करने लगे हैं। तो अगर यहाँ पे माइनस होगा तो A minus is equal to two, ये मैंने लिख दिया सिंपल सी, ठीक है। जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में प्लस लिखा था, यहाँ पे यहाँ पे भी प्लस था, अब यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे भी हम माइनस लिख सकते हैं। तो इसको सॉल्व करते हैं, इसका आंसर क्या आएगा, ए की मतलब ए का मतलब है सेवन माइनस टू ऐसे ही, इसका आंसर आएगा फाइव। किस में स्टोर होगा, ए के अंदर। इसी तरह इसको सॉल्व करेंगे, सेम आंसर आएगा कि seven minus two is equal to five, किस में स्टोर होगा, ए के अंदर, ठीक है। जैसे हम प्लस के लिए काम कर रहे थे वैसे ही हम माइनस के साथ काम कर सकते हैं। और सेम जैसे उसमें एम सी क्यूज़ पूछा था, इसमें भी सेम वैसे ही एम सी क्यूज़ पूछता हूँ आपसे कि अगर हमारे पास इस तरह की इक्वेशन हो कि a is equal to A minus B, ये किसके बराबर है, और पहला ऑप्शन है a is equal to A या a minus equal B इसके, या a minus equal capital B, A minus equal small b और a minus equal ए, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हमारा जो करेक्ट है देखते हैं जी। तो ए लेफ्ट पे है is equal to A right पे है, तो पहले हमारा ये वाला ऑप्शन हो सकता है, ये वाला हो सकता है, ये वाला हो सकता है, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि लेफ्ट पे कैपिटल है, ये तो वैसे ही फॉल्स है। अब देखते हैं जी ए माइनस इक्वल बी, अब ये कैपिटल बी है हमारे पास, स्मॉल है, इसका मतलब ये भी फॉल्स। उसके बाद हम देखते हैं ए माइनस इक्वल बी, ये वाला हमें करेक्ट लग रहा है इसके बाद कि ए स्मॉल है, इधर भी स्मॉल है, बी स्मॉल बी, ये वाला करेक्ट होना चाहिए, लेकिन ये फिर भी ये भी देख लेते हैं ए माइनस, लेकिन इधर कैपिटल ए है, इधर तो स्मॉल बी होना चाहिए था, तो ये भी फॉल्स, तो हमारा करेक्ट आंसर ये है, ठीक हो गया। तो ये माइनस के साथ भी हमने देख लिया। अब हम देखते हैं कि ये मल्टीप्लाई के साथ और डिवाइड के साथ भी काम करता है, कैसे काम करता है। जैसे मैं लिख रहा हूँ a is equal to A multiply by two, ठीक है। तो मल्टीप्लाई का आपको पता है हम साइन ऐसे डालते हैं, स्टेरिक डालते हैं इस तरह स्टेरिक, और सपोज ए की वैल्यू है हमारे पास थ्री, ए की वैल्यू हमारे पास थ्री है, और हम क्या करने लगे हैं, इसको सॉल्व करने लगे हैं। इसको शॉर्ट वे में हम कैसे लिख सकते हैं, A asterisk is equal to two, क्योंकि हमें पता है कि is equal to के लेफ्ट और राइट साइड पे दोनों जो हैं वो सेम वेरिएबल हैं, तो हम उसको शॉर्ट फॉर्म में इस तरह लिख सकते हैं। चलें जी इसको सॉल्व करते हैं। ए की वैल्यू है थ्री, तो थ्री पुट करता हूँ, three multiply by two, answer आ गया सिक्स। सिक्स किस में जाकर स्टोर हो गया, स्मॉल ए में, तो ए की वैल्यू आ गई सिक्स। इसी तरह इसका आंसर भी क्या आएगा, थ्री इंटू टू और is equal to क्या आ जाएगा सिक्स। तो सिक्स किस में आ जाएगा, ए के अंदर। तो दोनों के आंसर सेम आ रहे हैं। इसी तरह आपको एम सी क्यूज आ सकते हैं मल्टीप्लाई के अंदर भी। और लास्ट हम देख लेते हैं हम डिवाइड में इसको कैसे देखते हैं। तो ये डिवाइड के साथ भी काम कर सकते हैं इसमें। जैसे हमने लिखा ए की वैल्यू है सपोज नाइन, बी की है थ्री, और मैं लिखता हूँ जी A is equal to A divided by B. Divide का हम इस तरह सिंबल यूज़ करते हैं क्योंकि is equal to के लेफ्ट राइट पे सेम सिंबल है, सेम वेरिएबल्स हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं A divide is equal to B। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। ए की जगह हम पुट करते हैं नाइन डिवाइड थ्री, और जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा थ्री, और थ्री किस में स्टोर हो जाएगा, ए के अंदर। ए में क्या आ गया, थ्री आंसर आ गया। इसी तरह इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसका आंसर भी क्या आएगा नाइन डिवाइडेड बाय थ्री, और इसको जब डिवाइड करेंगे आंसर आएगा थ्री। स्टोर किस में होगा, ए के अंदर, तो ए में आ गया आंसर नाइन। तो ये है हमारे पास कंपाउंड असाइनमेंट स्टेटमेंट्स। ठीक हो गया। इसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है वो भी हम अभी सॉल्व कर लेते हैं इसी वीडियो में कि nine point six point nine point five point six है, उसमें है कि हम आ, उसको क्या बोलते हैं जी कि ये जो ऑपरेटर होते हैं इसकी प्रेसिडेंस क्या होती है। मीन जब हम ऑपरेटर लिखते हैं काफ़ी ज़्यादा एक लंबी सी एक्सप्रेशन है, सपोज जैसे मैं आपको अभी लिख के दिखाता हूँ, तो सबसे पहले कौन सा ऑपरेटर सोल्व होगा, उसके बाद कौन सा ऑपरेटर सोल्व होगा, उसके बाद कौन सा ऑपरेटर सोल्व होगा, या सारे इकट्ठे ही सोल्व होंगे। तो ये चीज़ हम देखते हैं। जैसे आपको पता है कि मैथ के अंदर हम सबसे पहले डिवाइड करते हैं, फिर मल्टीप्लाई, फिर डिवाइड, पहले डिवाइड मल्टीप्लाई, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन। जैसे हम अक्सर लिखते हैं ये DMAS rule, D M A S. D का मतलब होता है डिवाइड, एम का मतलब मल्टीप्लाई, ए से एडिशन, एस से सब्ट्रैक्शन। इसी तरह हम प्रियोरिटी देते हैं हमारे जो ऑपरेटर्स होते हैं हमारे सी लैंग्वेज के अंदर, उनको भी प्रियोरिटी देते हैं कि हम पहले इसको सॉल्व करेंगे, उसके बाद इसको, उसके बाद इसको। तो हम इसकी डेफिनेशन ये कह सकते हैं कि किस ऑर्डर में हमने किस ऑपरेटर को सॉल्व करना है, पहले किसको सॉल्व करना है, उसके बाद किसको सॉल्व करना है, उसके बाद किसको। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं ऑपरेटर प्रेसिडेंस, कि ऐसी एक प्रोसेस जिसमें हम स्टेप बाय स्टेप हम जो ऑपरेटर्स होते हैं उसको सॉल्व करते हैं, इस चीज़ को हम बोलते हैं ऑपरेटर प्रेसिडेंस। और एक हमें पूरा टेबल दिया हुआ है कि सबसे पहले हम किसको सॉल्व करते हैं, उसके बाद किसको सॉल्व करते हैं। तो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। सबसे पहले आता है जी हमारे पास नोट। नोट का ऑपरेटर सबसे ज़्यादा प्रेसिडेंस इसकी है, मतलब सबसे पहले जब भी कहीं लिखा होगा तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। उसके बाद आता है मल्टीप्लाई, ठीक है, डिवाइड है या मोड है, इन तीनों की बराबर ही है प्रेसिडेंस। अगर किसी स्टेटमेंट में लिखे होंगे तो तीनों में से किसी एक को भी आप सोल्व कर सकते हैं। उसके बाद है प्लस माइनस, इन दोनों की बराबर है। फिर है जी less than, less than equal to, greater than, greater than equal to, इनकी भी आपस में सबकी बराबर है। इसके बाद आती है जी इक्वल टू की और not equal की, इन दोनों की भी आपस में बराबर है प्रेसिडेंस। उसके बाद है जी एंड ऑपरेटर आता है हमारे पास। उसके बाद हमारे पास, इसे मैं आगे लिख रहा हूँ, ठीक है, लेकिन इसके बाद ही आ रहे हैं। उसके बाद आ रहा है और ऑपरेटर। उसके बाद उसके बाद है जी सबसे लास्ट में आता है असाइनमेंट ऑपरेटर। तो अब ये एम सी क्यूज़ है बहुत इंपॉर्टेंट कि सबसे ज़्यादा प्रेसिडेंस किसकी है, तो आप कहते हो जो not operator है उसकी प्रेसिडेंस सबसे ज़्यादा है। उसके बाद आती है जी मल्टीप्लाई की, डिवाइड की और मोड की, तीनों की बराबर है। एक स्टेटमेंट में लिखे हों तीनों में से किसी को भी आप सॉल्व कर सकते हैं पहले। उसके बाद आता है प्लस माइनस, इन दोनों की बराबर है। उसके बाद है less than, less than equal to, greater than, greater than equal to. उसके बाद आए हम, फिर आती है डबल इक्वल की, मतलब कंपैरिजन की, और not equal की। उसके बाद है एंड ऑपरेटर, फिर है और सबसे लास्ट में आता है हमारे पास असाइनमेंट ऑपरेटर। और ये एम सी क्यूज़ है, सबसे ज़्यादा किसकी है, आप कहेंगे not operator की। सबसे कम किसकी है, असाइनमेंट ऑपरेटर की। ये बहुत इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ है। तो बस इसमें एक छोटी सी चीज़ रह गई है कि हमें पता होना चाहिए कि ऑपरेटर बाइनरी भी होते हैं, यूनरी भी होते हैं, ठीक है। ऑपरेटर हमारे पास बाइनरी भी होते हैं और यूनरी भी होते हैं, यूनरी और बाइनरी ऑपरेटर्स। जैसे यूनरी नाम से पता लग रहा है सिंगल, ऐसा ऑपरेटर जिसको सिर्फ एक ऑपरेंट चाहिए हो उसको हम बोलते हैं यूनरी यूनरी ऑपरेटर। जैसे हम जैसे हम लिख रहे थे ए प्लस प्लस, ए की वैल्यू थी जैसे फाइव, इसी तरह हम लिखते हैं ए की वैल्यू है टू, बी की है सिक्स, और हम लिखते हैं ए प्लस बी। देखिए ऑपरेटर इसमें एक है, इसमें भी ऑपरेटर एक ही है। इसमें हमें वैल्यू कितनी चाहिए, हमें ऑपरेंड कितने चाहिए एक, इसमें ऑपरेंड कितने चाहिए दो। तो ये जो हमें लिखा हुआ है ये वाला और ये जो लिखा हुआ है इसको हम बोलते हैं ऑपरेंड, और ये जो साइन होता है उसको हम बोलते हैं ऑपरेटर। तो ऐसी एक्सप्रेशन या ऐसा ऑपरेटर जिसको कम से कम दो ऑपरेंड चाहिए हों सॉल्व करने के लिए, ऐसे हम ऑपरेटर को बोलते हैं वो बाइनरी ऑपरेटर है। दोबारा सुनेगा, ऐसा ऑपरेटर जिसको एग्जीक्यूट करने के लिए या सॉल्व करने के लिए हमें कम से कम दो ऑपरेंड चाहिए, ऐसे ऑपरेटर को हम बोलते हैं बाइनरी ऑपरेटर, क्योंकि उसको दो ऑपरेंड चाहिए इसलिए इसको हम बोलते हैं बाइनरी ऑपरेटर। इसके उलट है कि ऐसा ऑपरेटर जिसको सिर्फ एक ही ऑपरेंट चाहिए हो उसको हम बोलते हैं यूनरी ऑपरेटर, क्योंकि एक चाहिए, यूनरी का मतलब भी एक होता है, सिंगल होता है। तो सिंगल अगर हमारे पास ऑपरेंट है तो उसको हम बोलेंगे यूनरी ऑपरेटर, लेकिन हमें दो जो हैं वो ऑपरेंट चाहिए, हम फिर बोलेंगे बाइनरी ऑपरेटर, ठीक है। तो ये आपने लाजमी याद रखना है कि डिफरेंस दोनों में क्या है, ठीक है। तो यहाँ तक हमारे ऑपरेटर जो हैं वो तकरीबन सारे ख़त्म हो गए हैं। तो अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई, आप सारे ऑपरेटर्स को एक दफ़ा देखें, तो हमने दो वीडियोस में ये ऑपरेटर्स किए हैं, तो आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती तो आप फ़ौरन कमेंट करें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है जी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।